एपिसोड 12 में हमने देखा कि डायमंड बैक ने शेड्स को मारने का ट्राई किया, इसलिए शेड्स और मराया लूक से हेल्प मांगने गए थे ताकि दोनों मिलके डायमंड बैक को हरा सके। वही दूसरी तरफ कैंडिस मिस्टी को सारा सच बता देती है कि कॉटन माउथ का खून मराया ने किया है। एपिसोड के लास्ट में ये सारे लोग पॉप के सलून में मिलते हैं और वह डायमंड बैक एक सूट पहन के आता है। ये सूट लूक के पावर्स के सिमिलर था और इसके बाद लूक और डायमंड बैक की एक फाइट शुरू होती है। तो अभी यहाँ से हम सीरीज की लास्ट एपिसोड यानी एपिसोड 13 की कहानी को देखेंगे, जिसका नाम है you know my स्टीज। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखता है कि लूक और डायमंड बैक जब छोटे थे तो डायमंड बैक लूक को बॉक्सिंग की ट्रेनिंग दे रहा था। वही present में दोनों लड़ रहे थे। डायमंड बैक के पास वो स्पेशल सूट था जिससे वो लूक पे भारी पड़ रहा था। इसी फाइटिंग के बीच में मिस्टी अपना फ़ोन खो देती है, जिसे वो कैंडेस को कांटेक्ट करने के लिए यूज़ करती थी। वही दूसरी तरफ शेड्स और मराया वहाँ से भाग जाते हैं और शेड्स के पास जो पेपर थे जिसे लूक को सारे क्राइम से फ्री किया जा सकता था, वो पेपर्स भी शेड से गुम हो जाते हैं। मराया को पता था कि मिस्टी उसे पकड़ने वाली है, क्योंकि मिस्टी को पता चल गया था कि कॉटन माउथ का खून किसने किया है। इसलिए मराया मीडिया को बुलाकर लूक और डायमंड बैक की फाइट टीवी पर दिखा रही थी। मराया मीडिया के सामने लूक की असली सच्चाई बता देती है कि लूक एक भागा हुआ कैदी है और पहले वो जेल में था, पर यहाँ मिस्टी पहुंचती है और मराया को मीडिया के सामने ही अरेस्ट कर लेती है। यही न्यूज़ देख के क्लेयर ल्यूक के पास जाने निकलती है और हमें दिखता है कि कैंडेस क्लेयर के घर पे छुपी हुई है। कैंडेस को भी हेल्प करने क्लेयर के साथ आना था, पर क्लेयर उसे वहीं रुकने के लिए बोलती है।
वो अकेला है। उसका साथ देने वाले बहुत कम लोग हैं। उसे मेरी जरूरत है। क्यों, क्या हुआ? लूक और डायमंड बैक वही कर रहे हैं जो वो हमेशा करते हैं।
वही दूसरी तरफ लूक और डायमंड बैक सारे शहर के सामने लड़ने लगते हैं। लूक या डायमंड बैक के सामने हार मान जाता है और उसे खुद को मारने देता है, पर जैसे ही डायमंड बैक मार मार के थक जाता है, वैसे ही लूक डायमंड बैक को हरा देता है। हमें एक पास्ट का सीन देखने मिलता है जहां डायमंड बैक ने यही टेक्निक लूक को सिखाई थी और उसी को लूक ने अभी यूज़ किया। पहले दुश्मन को मार खा के उसे थका दो और फिर उसे ही हरा दो। फाइट के बाद लूक और क्लेयर दोनों पुलिस स्टेशन में थे और वहाँ लूक कहता है कि वो कॉटन माउथ के खून के वक्त इस शहर में नहीं था। लूक आगे कहता है कि ये सब उसने अपने शहर के लोगों के लिए किया है और ये सब कुछ उसे पॉप ने ही सिखाया था। वहाँ दूसरी तरफ प्रिसिला मराया से पूछताछ कर रही थी और मराया यहाँ कहती है कि डायमंड बैक ने उसे फंसाया है और उसने ही धमकी देके जूडस बुलेट पुलिस को बेचने कहा। मिस्टी तभी गुस्से से मराया के पास आती है और उसे कैंडेस की रिकॉर्डिंग सुनाती है, जिसमें कैंडेस ने कन्फेस किया था कि मराया ने ही कॉटन माउथ को मारा है। तभी मिस्टी को एक आदमी आके बताता है कि कैंडेस मर गई है और उसका किसी ने खून कर दिया है। हमें एक छोटे से सीन के फ्लैशबैक से समझता है कि स्टार्टिंग में मिस्टी ने जिस फोन को घुमा दिया था वही फोन शेड्स को मिला और उसी ने कैंडेस को एक जगह आने के लिए मैसेज किया। कैंडेस को लगा कि ये मैसेज मिस्टी ने किया है, इसलिए वो दिए हुए एड्रेस पे पहुंच जाती है, पर तभी वह शेड्स आके कैंडेस को मार देता है।
मिस्टी को इस बात से गुस्सा आता है और वो मराया पे अटैक करती है, पर अभी मराया के खिलाफ कोई प्रूफ नहीं थे क्योंकि कैंडिस भी मर गई थी और इसलिए उसके सारे रिकॉर्डिंग्स अब यूजलेस हो गए थे। पुलिस स्टेशन में दूसरी तरफ क्लेयर और लूक बैठ के खाना खा रहे थे और अब इसके आगे क्या करना है ये बातें कर रहे थे। वहाँ लूक और क्लेयर में कुछ केमिस्ट्री बढ़ती जाती है, पर तभी उसे दिखता है कि मराया को जेल से छोड़ दिया है। लूक मिस्टी से पूछता है तो उसे पता चलता है कि कैंडिस मर गई है, जिसके वजह से मराया के खिलाफ कोई भी प्रूफ नहीं है। पुलिस स्टेशन में कुछ ऑफिसर आके लूक को पकड़ लेते हैं क्योंकि वो पहले जेल से भाग गया था। लूक भी खुद को सरेंडर कर देता है और जाने से पहले क्लेयर को किस करता है। क्लेयर लूक को कहती है कि वो जल्द ही उसे जेल से छुड़ा देगी क्योंकि क्लेयर कुछ अच्छे लॉयर्स को जानती थी। यहाँ क्लेयर मैट और फॉगी की बात कर रही थी। इसके बाद हमें दिखता है कि मिस्टी कैंडिस की बॉडी को देखने जाती है। क्लेयर को रास्ते में चलते चलते एक पोस्टर दिखता है जो कि एक कराटे क्लासेस का था। ये karate dojo Iron Fist series से कनेक्टेड होने वाला है, इसलिए हमारी आयरन फिस्ट की एक्सप्लेनेशन भी जरूर देखना। हमें समझता है कि हार्लेम पैराडाइज नाइट क्लब फिर से शुरू हो चुका है और अभी उसे मराया चला रही थी। वही उसकी हेल्प करने शेड्स भी था। मराया शेड्स को किस करती है पर शेड्स उसे भाव नहीं देता। उसी नाइट क्लब में मिस्टी भी होती है जो मराया पे नजर रखी हुई थी। फर्स्ट एपिसोड में मिस्टी कॉटन माउथ में नजर रखने इस नाइट क्लब में आती थी और अभी मराया पे नजर रखने आ रही है। बॉब के सलून में बॉबी फिश को एक फाइल मिलती है जो शेड्स ने पहले घुमा दी थी और यही फाइल लूक को जेल से जल्दी बाहर ला सकती है। एपिसोड के लास्ट में हमें दिखता है कि डायमंड बैक एक हॉस्पिटल में है और उसका इलाज चल रहा है और डायमंड बैक के साथ डॉक्टर नोवा है जो उसे नए पावर्स देने वाले हैं, क्योंकि डॉक्टर नोवा के पास रेवा की पेनड्राइव की इंफॉर्मेशन थी और अभी उसकी हेल्प से डॉक्टर डायमंड बैक पे एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। तो इसी के साथ एपिसोड 13 और Luke Cage का सीजन 1 खत्म होता है। और पूरा सीजन या ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले मूवी और सीरीज़ के एक्सप्लेनेशन में, तब तक के लिए this is movies mind signing off.